साथियों नमस्कार, मैं राकेश त्याग आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं व्याख्याता भर्ती परीक्षा के लिए शानदार से बिंदु स्क्रीन पर जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, आज हम पढ़ेंगे स्कूल मैनेजमेंट कमेटी अर्थात विद्यालय प्रबंधन। बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण और सही मायने में देखें तो आपके सिलेबस का एक ऐसा बिंदु जो आप लोगों के लिए पाठ्यक्रम में भी सारगर्भित है और उसके पश्चात जब आप जो है अपनी सर्विस में आ जाएंगे उस समय तो इसका बहुत ज्यादा जो है महत्व आप लोगों को दे। नमस्कार, साउंड वगैरह सब ओके है? ठीक है प्यारे साथियों, बात करते हैं स्कूल मैनेजमेंट कमेटी की। देखिए क्या होता है, हालांकि अपन कह सकते हैं कि जितने भी राज्य के अंदर जो राजकीय विद्यालय संचालित हैं उन राजकीय विद्यालयों की जो फंडिंग होती है वो सरकार के द्वारा होती है, यानी राजकीय विद्यालयों को जो वित्त पोषण दिया जाता है वह राज्य सरकार के द्वारा दिया जाता है। लेकिन ये बात भी हम जानते हैं कि राज्य सरकार को जो पैसा मिलता है वो कहीं ना कहीं जनता के द्वारा दिए गए कर का यानी टैक्स का पैसा होता है। बिल्कुल बिल्कुल, वो जनता के टैक्स का पैसा होता है जो घूम फिर के जनता के ही काम आ रहा है। यानी आप समझ पा रहे हैं कि राजकीय विद्यालयों के संचालन के लिए आने वाला व्यय भार या वित्तीय भार कहीं ना कहीं जनता ही भुगतान करती है टैक्स के माध्यम से। ऐसे में सरकार ने सोचा कि क्यों नहीं जनता को ही इस विद्यालय के प्रशासन में भागीदार बनाया जाए, क्यों नहीं इस जनता को ही विद्यालय की बागडोर दे दी जाए। एक आम पब्लिक विद्यालय का रेगुलेशन करेगी, नियमन करेगी, आ, उसी में से एक ऐसी समिति बनाई जाएगी जो समिति संस्थान के बारे में विकास योजनाएं बनाएगी, उनका सुपरविजन करेगी, है ना, संस्थान के अंदर हस्तक्षेप करेगी, है, संसाधनों के समुचित उपयोग को बढ़ावा देगी। इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए हमारे राजस्थान की अगर मैं बात करूं तो राजस्थान के अंदर वर्ष 1999 में यानी 1999 में सबसे पहले एसडीएमसी जो है वह देखने को मिलती है, स्कूल डेवलपमेंट मैनेजमेंट कमेटी आप जिसको कह सकते हैं, विद्यालय विकास प्रबंधन समिति। उसके पश्चात प्यारे साथियों वर्ष 2011 के अंदर अशोक गहलोत जी की सरकार थी, शिवराज पाटिल उस समय तत्कालीन राज्यपाल हुआ करते थे। वर्ष 2011 में हमारे देश के अंदर जो छोटे या प्राथमिक विद्यालय हैं, इन प्राथमिक विद्यालयों के लिए एसएमसी का प्रावधान किया गया। यानी सबसे पहले एसडीएमसी आया था, बाद में क्या आया, एसएमसी आया। और फिर आपको पता होना चाहिए कि वर्ष 2015 में आदर्श विद्यालय कार्यक्रम चले थे, समन्वित विद्यालय कार्यक्रम चले थे। इन कार्यक्रमों के तहत क्या किया गया था कि इन दोनों प्रकार के समितियों को, यानी प्रत्येक विद्यालय के अंदर इन दोनों प्रकार की समितियों के संचालन की व्यवस्था की गई थी। यानी प्रत्येक राज्य या प्रत्येक विद्यालय के अंदर ये दोनों समितियां काम करेगी, ऐसा प्रावधान, बिल्कुल प्यारे साथियों, ऐसा प्रावधान हमारी सरकार की तरफ से किया गया था। अब उसी चीज को आगे बढ़ाते हुए आज अपन एसएमसी से संबंधित कितने प्रावधान बनते हैं, यानी विद्यालय मैनेजमेंट कमेटी जो है, विद्यालय प्रबंधन समिति जो है, इससे क्या क्या प्रश्न बनते हैं, इसमें तीस धाराएं हैं, वो धाराएं क्या क्या कहती है, और सारी धाराएं देखो हमारे लिए महत्वपूर्ण भी नहीं है। हम जो महत्वपूर्ण सारगर्भित हमारे लिए धाराएं हैं हम उन धाराओं का तो बहुत अच्छे से अध्ययन करेंगे, बाकी पढ़ने को तो अपन सभी प्रत्येक धाराएं अपन पढ़ेंगे। तो प्यारे साथियों आइए आज के टॉपिक को प्रारंभ करते हैं। जैसा कि मैंने कहा आज का बिंदु आपका रहेगा SMC. SMC अर्थात विद्यालय प्रबंधन समिति। SMC अर्थात विद्यालय प्रबंधन समिति, प्रबंध समिति भी कह सकते हो, विद्यालय प्रबंधन समिति यानी मैनेजमेंट कमेटी, स्कूल मैनेजमेंट है SMC, क्या बोल सकते हैं SMC. तो सबसे पहला और शानदार सा प्रश्न तो यही बन जाता है कि सर उद्देश्य क्या है, क्या उद्देश्य है, किन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए जो है इसको प्रारंभ किया गया था। ठीक है, तो प्यारे साथियों बहुत अच्छे से आपको जो है वो चीजों को ध्यान में रखते हुए आगे चलना है कि उद्देश्यों के अंदर सबसे पहला उद्देश्य आपको याद रखना है कि समुदाय की सहभागिता को बढ़ावा देने के लिए, यानी जो समाज है, समाज की, समुदाय की सहभागिता, सहभागिता यानी पार्टिसिपेशन, सहभागिता तथा स्वामित्व, तथा स्वामित्व की। क्या पॉइंट निकल कर आया पहला पहला पॉइंट देखिए, समझने की जहां चीज होगी वहां बिल्कुल समझाएंगे, बाकी इतने आसान प्रावधानों के अंदर आपका पूरा ये जो है SMC कंप्लीट करवा दूंगा कि आपको विशेष दिमाग लगाने की इसमें जरूरत ही नहीं रहे। ठीक है ना। तो बहुत इजी शब्दों में अपन समझेंगे कि समुदाय की सहभागिता तथा स्वामित्व के लिए। ऐसे ही प्यारे साथियों आपको एक और प्रावधान पूछा जा सकता है, तो वह भी याद रखना है कि विद्यालय के अंदर प्रयुक्त होने वाले मानवीय तथा भौतिक संसाधनों के समुचित प्रयोग के लिए। तो ये दूसरी बात लिख लेंगे, मानवीय तथा मानवीय तथा भौतिक संसाधनों के, मानवीय तथा भौतिक संसाधनों के समुचित। एक सामान्य सा बिंदु आप लिख सकते हैं कि शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ाने हेतु, शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ाने, ठीक है। एक आप बोल सकते हैं जवाबदेहिता बढ़ाने के लिए, अकाउंटेबिलिटी को इंक्रीज करने के लिए, ठीक है ना। तो जवाबदेहिता जनता के प्रति जो है, समाज के प्रति विद्यालय की जो जवाबदेहिता है, तो जवाबदेहिता को बढ़ाने हेतु, बढ़ाने।
हेतु भी इसका SMC का गठन किया गया। ऐसे ही आप एक और चीज बोल सकते हो कि विद्यालय के विकास के लिए जो कोष इकट्ठा होता है, चाहे वो चंदा हो, चाहे दान हो, चाहे सरकार के द्वारा प्राप्त होने वाले अनुदान हो, इन सभी से प्राप्त जो विद्यालय विकास कोष है, उस विद्यालय विकास कोष का समुचित उपयोग भी इसके माध्यम से संभव है। तो ये भी आप लिख लेंगे, विद्यालय विकास कोष, इसमें बोलते हैं school development fund, school development fund के फंड के सदुपयोग हेतु के सदुपयोग, विद्यालय विकास कोष एसडीएफ के सदुपयोग। ठीक है प्यारे साथियों, तो अगर आपसे यहां से प्रश्न बन जाए कि जो SMC है, इस SMC का सदुपयोग या SMC का उद्देश्य पूछ लिया जाए आपसे, तो मेरे ख्याल से अब आपसे प्रश्न गलत नहीं होगा, क्योंकि समुदाय की सहभागिता तथा स्वामित्व बढ़ेगा। समुदाय की सहभागिता का मतलब अगर SMC बनेगी तो जो समाज है, जो बच्चों के माता-पिता है, वो विद्यालय के प्रति अपना जुड़ाव महसूस करेंगे, है ना। ऐसे ही विद्यालय के अंदर अध्यापक हैं, है ना, विद्यालय के अंदर अध्यापक है, विद्यालय का जो बालक है, विद्यालय में अभिभावक हैं, ये सभी विद्यालय के मानवीय संसाधन होते हैं। ऐसे ही विद्यालय का भवन हो गया, खेल का मैदान हो गया, वो सभी भौतिक संसाधन होते हैं। तो विद्यालय के अंदर जितने मानवीय तथा भौतिक संसाधन हैं, इन मानवीय तथा भौतिक संसाधनों के सदुपयोग के लिए भी हमारे लिए क्या जरूरी है प्यारे साथियों, SMC जरूरी होती है। क्लियर होगी बात सभी को। ऐसे ही आपको याद रखना है कि शिक्षा की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए भी SMC आवश्यक होती है। अच्छा, स्कूल जो है, विद्यालय जो है, वो बालकों के प्रति या बालकों के माता-पिता के प्रति कितनी अकाउंटेबिलिटी रखता है, कितनी जवाबदेहिता रखता है, इस बात को भी सुनिश्चित किया जाता है। किसके माध्यम से, किसके माध्यम से प्यारे साथियों, तो आप कह सकते हैं SMC के माध्यम से। ऐसे ही कि जो मैंने बताया कि दान, अनुदान, चंदे से जो पैसा इकट्ठा होता है, उस पैसे की अकाउंटेबिलिटी को जानने के लिए, उस पैसे के सदुपयोग को बनाने के लिए भी हमारे लिए SMC जरूरी होता है। अब जो तारीखों का हमने जिक्र किया था, जो इंपॉर्टेंट डेट्स थी, वो डेट्स आपको याद रखनी है और उनके ऊपर क्या-क्या बड़ी घटनाएं थी, उन घटनाओं का अपन जिक्र। जैसे मैंने पहले वर्ष 99 की बात करी थी, तो मैं वो तारीख भी बता देता हूं प्यारे साथियों, 22 अप्रैल 1999, यानी 22 अप्रैल 1999। क्या हुआ था सर इस दिन, तो ध्यान रखना, मैंने कहा था ना एसडीएमसी वाला प्रावधान, तो वो लिख लो कि राजस्थान सरकार ने, तारीखों के हिसाब से पढ़ोगे ना तो और अच्छा रहेगा, कि राजस्थान सरकार ने राजकीय विद्यालयों, राजकीय और वो भी कौन से, उच्च माध्यमिक विद्यालयों, तो ये चीज ध्यान रखनी है, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालयों, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालयों, या मैं यूं कह दूं माध्यमिक विद्यालयों, माध्यमिक विद्यालयों में विद्यालय, इंपॉर्टेंट याद रखना, विद्यालय विकास कोष व प्रबंध समिति, विद्यालय विकास व प्रबंध समिति, प्रबंध, और क्या बोलेंगे इसको, school development fund and management committee, SDFMC, है ना, ये ध्यान रखना है। प्रबंध समिति का, समिति का प्रावधान किया, समिति का प्रावधान किया, ये बात आपको ध्यान रखनी है। देखिए अपन एसएमसी के अस्तित्व की तरफ बढ़ रहे हैं कि एसएमसी कैसे एग्जिस्टेंस में आती है, एसएमसी किस तरीके से जो है वह है, आप यूं कह सकते हैं कि राजस्थान की शिक्षा व्यवस्था में व्याप्त हुई है, हम उसका उल्लेख कर रहे हैं। क्लियरिटी तो ठीक है। तो माध्यमिक विद्यालयों में विद्यालय कोष, विद्यालय विकास कोष व प्रबंधन समिति का प्रावधान किया गया और ये तारीख आपको याद रखनी है 22 अप्रैल 1999, बहुत इंपॉर्टेंट तारीख है। देखिए तारीखों का खेल इतना महत्वपूर्ण होता है कि जैसे जैसे तारीखें आगे बढ़ेगी निश्चित तौर पर हमें जो है हर तारीख से अपन कुछ न कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन लिखते चले जाए, ठीक है ना। आगे देखिए, आगे दूसरी बात मैंने आपको बताई थी वर्ष 2011 के बारे में। किसके बारे में बताई थी? वर्ष 2011, और वह तारीख याद रखनी है प्यारे साथियों, 10 मई 2000। कौन सी तारीख है? 10 मई 2011। क्या हुआ था तो वो देखिए कि लेकिन बाद में, लेकिन बाद में प्रारंभिक शिक्षा है तो वो तो देखो माध्यमिक और उच्च माध्यमिक थी ना। अब अपन क्या कह रहे हैं कि बाद में प्रारंभिक शिक्षा हेतु यानी कक्षा एक से आठ, कक्षा एक से आठ, वो तो नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं के लिए था। S D F M C जो है वह यूं मान के चलो नाइन्थ क्लास से ऊपर के लिए था, लेकिन 10 मई 2011 को हमने क्या कर दिया, प्रारंभिक शिक्षा हेतु कक्षा एक से आठ के लिए अलग से एसएमसी के गठन को मंजूरी दे दी, के लिए पृथक रूप से या अलग से, अलग से एसएमसी विद्यालय विकास को, विद्यालय विकास समिति एसएमसी के गठन को मंजूरी दे दी, गठन को मंजूरी दे दी। अब यहां से एक साधारण सा प्रश्न बताता हूं, पूछा जा सकता है कि इस समय हमारे राजस्थान के राज्यपाल कौन थे, मैंने आपको बताया था कि तत्कालीन राज्यपाल का नाम है शिवराज पाटिल। क्या नाम है प्यारे साथियों? शिवराज पाटिल। यदि पूछ लिया जाए तत्कालीन सीएम राजस्थान के कौन हुए हैं, तो श्रीमान अशोक गहलोत जी जो हैं वो राजस्थान के इस समय क्या हुआ करते थे, क्या हुआ करते थे? राजस्थान के मुख्यमंत्री हुआ करते थे। कौन सी तारीख को? 10 मई 2011। देखिए मैं तीन तारीखें आपको बताऊंगा, एक 2015 की तारीख भी बताऊंगा, लेकिन उससे पहले ये दोनों तारीखें आपके लिए महत्वपूर्ण है। 22 अप्रैल 1999 को हमने कहा कि सबसे पहले माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के लिए विद्यालय विकास कोष व प्रबंधन समिति का गठन होता है, ठीक है ना। उसके बाद में ऐसा काम चलता रहा लगभग लगभग यूं मान के चलो अगले 12 वर्षों तक। 12 वर्ष के पश्चात हमने प्रारंभिक शिक्षा के लिए भी मैनेजमेंट करना जरूरी समझा और प्रारंभिक शिक्षा के लिए हमने जिस समिति का प्रावधान किया प्यारे साथियों, वह समिति कौन सी थी? SMC थी। कौन सी थी? SMC, ठीक है। और दो प्रश्न मैंने आपको इस पे अलग से बता दिए हैं कि उस समय हमारे राज्यपाल कौन हुआ करते थे और हमारे मुख्यमंत्री कौन है। अब देखिए एक बार में आपको SMC और एसडीएमसी दोनों चीजें क्लियर करता हूं, बहुत अच्छे से आपको समझना है, ठीक है। देखिए बात करते हैं एक पॉइंट के माध्यम से अपन समझ लेंगे। इधर तो अपन SMC से संबंधित बात करेंगे और इधर अपन एसडीएमसी से संबंधित बात करेंगे कि एसडीएमसी क्या होती है और SMC क्या होती है, ठीक है। और बीच बीच में जो है हमारी कुछ एक्स्ट्रा बातचीत होगी तो उनकी चर्चा भी आपको जो है करना जरूरी है। आइए भाई, सबसे पहले अगर प्रश्न बन जाए किसको लेकर, स्थापना को लेकर, किसको लेकर? स्थापना। तो सर स्थापना को लेकर अगर प्रश्न बनता है तो आप क्या कहेंगे? तो याद रखना यदि प्रश्न बन जाए कि एसडीएमसी की स्थापना कब होती है, तो अभी अपन पढ़कर आए हैं 22 अप्रैल 1999। कब होती है? 22 अप्रैल 1999। यदि पूछ लिया जाए SMC, तो अभी अपन पढ़कर आए हैं और वह तारीख क्या है? 10 मई 2011। कौन सी तारीख है? 10 मई 2011। तो स्थापना का प्रश्न बन जाएगा तो मेरे ख्याल से आपका प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए। ऐसे ही एक प्रश्न और बन जाए और वह है कि कौन सी कक्षा तक जो है वह SMC और एसडीएमसी मार करता है या कार्य क्षेत्र होता है। तो आपको ध्यान रखना है प्यारे साथियों, यदि एसडीएमसी की बात करता है तो अभी अपन ने देख लिया कि नौवीं से बारहवीं तक, कहां से कहां तक? कक्षा 9 से कक्षा 12 तक, 9 से कक्षा 12 तक ये काम करता है। तो फिर सर ये कितने तक काम करता है? तो आपको याद रखना है कि कक्षा कक्षा 1 से 8 तक, कक्षा 1 से 8 तक ये इसका कार्य क्षेत्र हो गया। ठीक ऐसे ही प्रश्न बन सकता है प्यारे साथियों, किसको लेकर, किसको लेकर, आयु को लेकर भी प्रश्न बन सकता है कि बताइए एसडीएमसी जो है वो किस आयु वर्ग के बच्चों से संबंधित है, तो आपको ध्यान रखना है। पहले चलो ये छोटे बच्चों से संबंधित है तो इनकी बात कर लेते हैं। ये वर्ष 6 से 14 यानी 6 से 14 वर्ष तक, 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए है, जबकि ये वाली जो है ये 14 से 18 वर्ष तक, 14 से 18 वर्ष तक के बच्चों के लिए कौन सा है, एसडीएमसी है। ठीक है, ऐसी अध्यक्ष को लेकर प्रश्न बन सकता है कि अध्यक्ष कौन-कौन होते हैं इन समितियों के, तो अध्यक्ष को भी आपको याद रखना है। यदि पूछ लिया जाए एसडीएमसी का अध्यक्ष कौन है तो आपको याद रखना है उस विद्यालय का प्रधानाचार्य। उस विद्यालय का प्रधानाचार्य जो है वह क्या होगा, वह क्या होगा, उस एसडीएमसी का क्या होगा प्यारे साथियों, अध्यक्ष होगा। वहीं पर जो एसएमसी है, इस एसएमसी के अध्यक्ष की बात करेंगे तो जितने बच्चे पढ़ रहे हैं उन बच्चों में से एक बच्चे के अभिभावक जो है वो क्या होंगे, इसके अध्यक्ष होंगे। अभिभावक क्या होंगे प्यारे साथियों, अध्यक्ष होंगे। एक और प्रश्न आपको बता देता हूं दोनों को कॉमन करके मैं, और वह है सेक्रेटरी, सचिव को लेकर, है ना। याद रखना प्यारे साथियों, अभिभावक क्या है, एसएमसी के अध्यक्ष हैं, तो यहां पर सचिव का कार्य कौन करेगा, तो याद रखना है उस विद्यालय का प्रधानाध्यापक कौन करेगा प्यारे साथियों, हेडमास्टर। प्रधानाध्यापक जो है वह समस्त प्रशासनिक कार्य करेगा। अच्छा, और इधर कौन होगा, तो याद रखना है वरिष्ठ अध्यापक, वरिष्ठ जो सीनियर मोस्ट टीचर हैं वही क्या होंगे यहां पर, यहां पर सेक्रेटरी का कार्य करेंगे, वरिष्ठ अध्यापक, वरिष्ठ अध्यापक। क्लियर होगी बात यहां तक सभी को, क्लियर है ना? तो देखिए अब तक जो है महत्वपूर्ण चीज आपको याद रखनी है, अब तक एक महत्वपूर्ण चीज याद रखनी है कि भाई दो तो तारीखों का खेल याद रखना है। 22 अप्रैल 1999 को एसडीएफएमसी आई पहले, फिर हमने कहा 10 मई 2011 को अशोक गहलोत सरकार जो थी उसने एसएमसी के प्रावधान को मंजूरी दे दी, ठीक है। और फिर हमने सारी तारीखों की भी बात कर ली, हमने कक्षा की भी बात कर ली, हमने आयु वर्ग की भी बात कर ली, हमने अध्यक्ष और सचिव की भी बात कर ली। ये आयु वर्ग 6 है बेटा ना, इसको 8 मत समझ लेना, ठीक है, 6 से 14, ठीक है, क्लियर होगी। हमने आयु की बात कर ली, अध्यक्ष, सचिव, स्थापना, कक्षा, इन सभी चीजों की हमारी क्या है बातचीत हो चुकी है। ओके, ठीक है। अब देखिए एक बात मैं आपको यहां पर बताना चाहता हूं, ये वाला जो आपका प्रावधान है ना 10 मई 2011 वाली बात है ना, इस बात के साथ ही आप जो है एक चीज बहुत अच्छी सी नोट कर लो, बहुत अच्छे से जो है एक बात नोट कर लो, और वह बात क्या है कि ये जो एसएमसी प्रारंभिक रूप में आई थी, इस एसएमसी को, ये बहुत अच्छा टेक्निकल क्वेश्चन बता रहा हूं आपको मैं, SMC का प्रारंभिक रूप से जब आगमन हुआ था तब SMC को सर्व शिक्षा अभियान के तहत जोड़ा गया था, एसएसए के तहत जोड़ा गया था। पर अपन समसा पढ़कर आए हैं, वर्ष 2018 के पश्चात समसा शुरू हो गया, तो प्यारे साथियों सर्व शिक्षा अभियान तो क्या हो गया, समाप्त हो गया। तो यदि प्रश्न बन जाए कि बताइए जो विद्यालय प्रबंधन समिति है, इस विद्यालय प्रबंधन समिति को सर्व शिक्षा अभियान से कब जोड़ा गया, तो आपको तुरंत आंसर देना है कि वर्ष 2011 में। और यदि प्रश्न बन जाए कि जो आपका SMC है इसको समसा से कब जोड़ा गया, यानी अपन समग्र शिक्षा अभियान पढ़कर आए हैं ना, उस समसा से कब जोड़ा गया, तो आपको याद रखना है वर्ष 2018। तो ये बहुत टेक्निकल चीज आपको याद रखनी है और इसको नोट डाल के लिखेंगे। अपन लिख लेते हैं, प्रारंभ में SMC को सर्व शिक्षा अभियान, सर्व शिक्षा अभियान के साथ जोड़ा गया, साथ, परंतु अठारह से समसा के अधीन कर दिया गया है। यानी आजकल ये जो सारे काम हैं ये समसा के अधीन होते हैं। किसके अधीन होते हैं प्यारे साथियों? समसा के। तो ये बहुत अच्छा पॉइंट था और बहुत बढ़िया तरीके से आपको ये बात क्लियर हो जाए, ठीक है ना। ठीक है, ये चार्ट क्लियर हो गया। अब बढ़ते हैं अपन अगली 2015 वाली तीसरी तारीख की तरफ, जो मैंने आपको बहुत महत्वपूर्ण तरीके से बताई थी 2015 की, और वह तारीख है प्यारे साथियों 21 जनवरी 2015। कौन सी तारीख है? 21 जनवरी 2015, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2015। क्या होता है तो याद रखना, मैंने कहा था आदर्श विद्यालय योजना। कौन सी योजना चली थी? आदर्श विद्यालय योजना, है ना। आदर्श विद्यालय समसा में पढ़कर आए हैं, मैंने आपको बताया कि इसे आदर्श विद्यालय मानेंगे, है ना। ऐसे ही आपको याद रखना है इंटीग्रेटेड स्कूल, समन्वित विद्यालय। समन्वित विद्यालय आपको याद है ना, 2015 में क्या हुआ था कि जो स्कूल छोटे थे, जिनमें नामांकन कम था, है ना, उन सभी स्कूलों को गांव के बड़े स्कूल में क्या कर दिया गया था, समन्वित कर दिया गया था, मिला दिया गया था। उसी को बोलते हैं समन्वित विद्यालय कार्यक्रम। उसी को क्या बोलते हैं प्यारे साथियों? समन्वित विद्यालय कार्यक्रम के अनुसार, के अनुसार प्रत्येक विद्यालय में, प्रत्येक विद्यालय में दो प्रकार की, दो प्रकार की समिति होगी, दो प्रकार की समिति होगी। और ये दो प्रकार की समिति कौन कौन सी है? SMC और एसडीएम।
SMC कक्षा एक से आठ के लिए काम करेगी और एसडीएमसी कक्षा नौ से बारह के लिए काम करेगी। तो कहने का मतलब क्या हुआ प्यारे साथियों, अब जो है ना, अब अब की ये स्थिति है कि साहब 2015 के पश्चात जब आदर्श विद्यालय योजना प्रारंभ की गई थी तो आदर्श विद्यालय योजना में इस बात का प्रावधान कर दिया गया कि प्रत्येक विद्यालय के अंदर दो प्रकार की जो है वो समितियां यूं मान के चलो काम करेगी। एक जिसको आप क्या कहेंगे SMC, SMC छोटे बच्चों यानी कक्षा एक से आठ के लिए काम करेगी तथा जो एसडीएमसी है वह कक्षा नौ से बारह के लिए काम करेगी। ये प्रावधान कब कर दिया गया? 21 जनवरी 2015 को। अब तारीख भी याद रहनी चाहिए और वह कार्यक्रम भी याद रह, रहनी चाहिए। कार्यक्रम कौन से हैं प्यारे साथियों? आदर्श विद्यालय योजना और समन्वित विद्यालय विकास कार्यक्रम। तो इसके तहत जो है दोनों को जोड़ दिया गया था। तो अब हमारे लिए जो जरूरी टॉपिक यहां से निकलता है वह क्या है? SMC है। क्या है प्यारे साथियों? SMC है। तो अब अपन देखिए, अब तक अपन ने ऐतिहासिक तथ्यों की बात करी थी, कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट की बात करी थी, है ना। अब अपन बात करेंगे SMC की। अब अपन किसकी बात करेंगे? SMC. देखिए, सबसे पहले तो एक प्रश्न आके खड़ा हो जाता है कि सर कहां पर लिखा है SMC? बिना नियम तो देखो कुछ हो नहीं सकता, कहीं ना कहीं तो देखो उल्लेख किया गया होगा सर, कोई अधिनियम में उल्लेख किया गया होगा तभी तो जाके आज विद्यालय के अंदर SMC एसडीएमसी कार्य कर रहे हैं। समझ रहे हैं मेरी बात को, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं तो जो है प्रावधान किया गया होगा। तो प्यारे साथियों उसी चीज को लेकर अपन बात कर रहे हैं, उसी चीज को लेकर जो है अपन चर्चा कर रहे हैं कि साहब आरटीई अपन पढ़कर आए हैं, है ना, और धारा 21 भी अपन ने पढ़ी है, तो बस उन्हीं धाराओं से आपको जिक्र करना है। देखिए अपन अभी बात कर लेते हैं आरटीई 2009 की धारा 21, है ना, धारा 21 तथा राजस्थान का भी आरटीई पढ़ा है अपन ने, जिसका नियम तीन चार पांच इसके बारे में बात करता है, SMC की बात करता है, ठीक है ना। तो आरटीई जो हमारा सेंटर का है तथा राजस्थान का आरटीई, उसको मैं क्या लिख रहा हूं, आर आर टी ई यानी राजस्थान आरटीई, समझाने के लिए लिख रहा हूं। तो आर आर टी ई के नियम के नियम तीन चार पांच के नियम तीन चार व पांच के अनुसार, तीन चार व पांच के अनुसार प्रत्येक राज्य के विद्यालय में, प्रत्येक राजकीय विद्यालय में, प्रत्येक राजकीय विद्यालय में SMC का गठन किया जाएगा, SMC का गठन किया जाएगा।
ठीक है। और SMC में, SMC में कितनी? 30 धाराएं हैं। SMC में क्या है? 30 धाराएं हैं बस। तो ये अगर ये पॉइंट मैंने इसलिए लिखा है कि बेटा आपके मन में आ सकता है कि सर वैलिडेशन कौन प्रोवाइड करवाता है, यानी कौन, कहां पर ऐसा उल्लेख किया गया है कि SMC होनी चाहिए। तो हमने कहा आरटीई उठा लो, चाहे आरटीई की धारा 21 उठा लो, आप देख लो, आप पढ़कर आए हो, है ना, कि SMC होगी, SMC होगी विद्यालय प्रबंधन के लिए। और चाहे आप राजस्थान का आरआरटीई पढ़ें तो उसका नियम 3, 4, 5, ये तीनों जो हैं ये किसकी बात करते हैं प्यारे साथियों, किसकी बात करते हैं? तो आपका आंसर होगा कि सर ये SMC की बात कर रहे हैं। किसकी? SMC की। ठीक है, ओके, यहां तक। तो अब अपन जो है SMC की एक एक धारा का जो है वह क्रम से अध्ययन करेंगे और बहुत महत्वपूर्ण तरीके से मैं जिन धाराओं पे आपको यूं बोल दूं ना कि भाई ये धारा आपको बहुत अच्छे से याद करनी है, तो वो तो प्यारे साथियों घोट के पी जाना, बाकी सारी धाराएं महत्वपूर्ण नहीं है। जैसे अपन सबसे पहले धारा 1 पढ़ रहे हैं, ये धारा भी इतनी महत्वपूर्ण नहीं है क्योंकि एग्जाम देखो अपन को एग्जाम के ओरिएंटेड पढ़ना है, ठीक है ना, अपन को एग्जाम के हिसाब से पढ़ना है। धारा एक, धारा एक क्या कहती है? धारा एक कहती है कि SMC का नाम क्या होगा, तो आपको याद रखना है विद्यालय के नाम पर ही SMC का नाम होगा, बस। तो आप लिखेंगे विद्यालय के नाम पर ही, विद्यालय के नाम पर ही SMC का नाम होगा, ठीक है। तो ये धारा इतनी महत्वपूर्ण तो नहीं है, लेकिन फिर भी याद रखना है। पूछा जा सकता है कि SMC का नाम क्या होता है, अगर धारा के रूप में नहीं पूछेगा तो सीधा प्रश्न पूछ लेगा कि विद्यालय के SMC का नाम क्या होगा, तो आपको याद रखना है संबंधित विद्यालय के नाम पर ही उसका नाम होगा। अच्छा, धारा 2 बात करती है कार्य क्षेत्र की, कि SMC का कार्य क्षेत्र कितना होता है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है, कौन सी धारा में, धारा 2 में। तो प्यारे साथियों धारा 2 भी बात आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है। धारा 2, धारा 2 किसकी बात कर रही है? कार्य क्षेत्र की। धारा 2 किसकी बात कर रही है? कार्य क्षेत्र की। देखिए अब यहां से दो प्रश्न बहुत अच्छे बनते हैं प्यारे साथियों।
एसएमसी के कार्य क्षेत्र को लेकर दो प्यारे प्रश्न बन रहे हैं, आपके समक्ष रख रहा हूं। पहला प्रश्न तो यह बनता है कि बताइए एसएमसी का कार्य क्षेत्र क्या होगा, कहां तक होगा? तो आपको उस ऑप्शन की, उस विकल्प की पहचान करनी है जो विकल्प ये कहे कि एसएमसी का कार्य क्षेत्र बालकों के निवास स्थान तक होगा, यानी एसएमसी वहां तक कार्य करेगी जो बालक का घर है, यानी बालक के घर पर जाकर भी उसकी समस्याओं का समाधान करेगी। एक प्रश्न तो ये ध्यान रखना है। दूसरा आपको ये ध्यान रखना है कि एसएमसी जो है, यदि प्रश्न बन जाए कि एसएमसी के विकास कार्य जो है वह कहां तक होंगे, तो एसएमसी के विकास कार्यों से यदि प्रश्न बन जाए तो प्यारे साथियों याद रखना है वो विद्यालय की चार दीवारी के अंदर अंदर होंगे, विद्यालय की चार दीवारी से बाहर विकास कार्य नहीं हो सकते। समझ गए मेरी बात को? विकास कार्य का मतलब ऐसा नहीं है कि बालक के घर पे टॉयलेट बना के समस्या का समाधान कर रहे हो, बालक के घर पे तुमने स्नान घर बना दिया, नहीं, बालक के घर पे कक्षा कक्ष बना दिया, नहीं, ऐसा नहीं होगा। यानी तो फिर आप कहेंगे सर बालक के घर पे कार्य क्षेत्र का मतलब बालक को अध्ययन संबंधी अगर कोई बाधा आ रही है तो एसएमसी उसके इस बात का समाधान करने का प्रयास करेगी, ठीक है ना। तो ये कार्य क्षेत्र से दोनों अच्छे प्रश्न बनते हैं प्यारे विद्यार्थियों, दोनों प्रश्नों को आप जो है गंभीरता से लिख लीजिए। पहली बात तो अपन कहेंगे कि विद्यालय में पढ़ने वाले छात्र, विद्यालय में पढ़ने वाले छात्रों के निवास निवास स्थान तक, निवास स्थान तक ये कार्य क्षेत्र होगा, ठीक है। पहला प्रश्न आपको याद रखना है। अच्छा, दूसरा मैंने क्या कहा, परंतु, परंतु विकास कार्य, परंतु विकास कार्य केवल विद्यालय परिसर में ही, विकास कार्य केवल विद्यालय परिसर में ही, विद्यालय परिसर में ही होंगे। ये बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जानी चाहिए और ये बहुत इंपॉर्टेंट धारा है प्यारे साथियों। अगर धारा एक और दो में बात करते हैं ना अगर महत्वपूर्णता की, तो आपको याद रखना है कि धारा एक और दो के अंदर धारा दो ज्यादा महत्वपूर्ण है, धारा दो जो है वो ज्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। क्लियर होगी बात सभी को, ठीक है ना, ओके। अब देखिए ऐसे ही धारा तीन महत्वपूर्ण है भाई। धारा तीन एसएमसी के उद्देश्यों को लेकर बात करती है कि हमें एसएमसी की स्थापना की आवश्यकता क्यों पड़ी, एसएमसी के उद्देश्य को लेकर कौन सी धारा बात कर रही है, धारा तीन। देखिए आप देख पा रहे हैं कि इजी इजी धाराएं हैं, तो प्यारे साथियों ज्यादा दिमाग खराब करने की जरूरत नहीं है, है ना। एसएमसी के उद्देश्य, तो पहला उद्देश्य होता है SMC का सबसे जरूरी विद्यालय विकास कोष का निर्माण करना, है ना। तो बस ये पॉइंट समझते जाओ, पहला जरूरी उद्देश्य होता है विद्यालय विकास कोष का निर्माण करना, विद्यालय विकास कोष का निर्माण करना, निर्माण, ठीक है। दूसरा आपको याद रखना है, आप कह सकते हैं कि जो बच्चों के पेरेंट्स हैं, अभिभावक हैं, जन सामान्य हैं, समुदाय है, उनसे जो है अनुदान प्राप्त करना, ये वाली बात भी आप लिख सकते हैं। आप लिखेंगे अभिभावकों व नागरिकों से, अभिभावकों व नागरिकों से, अभिभावकों नागरिकों से अनुदान प्राप्त करना। क्या लिखा? अभिभावकों व नागरिकों से अनुदान प्राप्त करना। यानी विद्यालय प्रबंध समिति का यह दायित्व बनता है कि वह किसी भी सार्वजनिक अवसर पर वह वह मोटिवेट करे गांव के लोगों को, नागरिकों को, कि आप विद्यालय विकास कोष के लिए क्या करो, पैसा दो जिससे हमारे विद्यालय का विकास किया जा सके। तो अभिभावकों व नागरिकों से अनुदान भी प्राप्त करने का काम इसी का है। ऐसे ही आपको याद रखना है कि विद्यालय विकास की योजनाओं के प्रारूप को तैयार करना, ड्राफ्ट तो एटलीस्ट तैयार करेंगे तो ये काम भी इसी का है। विद्यालय विकास हेतु, विद्यालय विकास हेतु, विद्यालय विकास हेतु योजनाओं का प्रारूप तैयार करना, ठीक है, कि भाई किस तरीके से डेवलपमेंट करेंगे, कितने समय में अपन विकास करेंगे, ठीक है ना। तो ये भी हमारे लिए एक बहुत जरूरी पॉइंट बनता है। ऐसे ही आपको एक और पॉइंट याद रखना है कि विद्यालय के अंदर जितने भी कार्य चल रहे हैं उन कार्यों की या उन गतिविधियों की मॉनिटरिंग करना, मॉनिटरिंग का मतलब उनका सुपरविजन करना, है ना। तो ये चौथा पॉइंट भी आपको याद रख लेना है। आप कह सकते हैं कि विद्यालय में संचालित, विद्यालय में संचालित गतिविधियों की, विद्यालय में संचालित गतिविधियों की मॉनिटरिंग करना, मॉनिटरिंग करना, ठीक है। और क्या हो सकता है, तो विद्यालय के अंदर आप देखो कि शिक्षण अधिगम सामग्री होती है, शिक्षण सहायक सामग्री होती है, है ना। आ, कोई भी चीज मान लो आप, आजकल जैसे यूं मान सकते हो कि आ, बोर्ड की व्यवस्था हो गई, या यूं मान के चलो फर्नीचर की व्यवस्था हो गई, है ना, या कक्षा कक्ष के किसी दीवार को बहुत अच्छे से रंगाना पुताना है, उस पर बढ़िया एबीसीडी कुछ भी है जो है उनको लगाना है, तो उसके लिए भी हमें फंड चाहिए होगा, तो उसको भी आप लिख लो। आप लिख सकते हैं कि साहब शिक्षण अधिगम सामग्री, शिक्षण अधिगम सामग्री या शिक्षण अधिगम उपकरण, शिक्षण अधिगम अधिगम उपकरण की उपलब्धता सुनिश्चित करना, उपकरण की उपलब्धता करना। देर होगी बात सभी को। तो प्यारे साथियों, मैंने कहा तीन धाराएं हमारी हो चुकी है, तीसरी धारा भी अपेक्षाकृत महत्वपूर्ण है। धारा दो भी महत्वपूर्ण थी, धारा तीन भी महत्वपूर्ण, लेकिन तीन से प्रश्न सीधा सा बनता है कि निम्न में से कौन से एसएमसी के कार्य हैं अथवा नहीं है। तो अगर आपने अच्छे से पढ़े हुए होंगे तो आप कार्यों की तुरंत पहचान कर देंगे और प्रश्न आपका गलत नहीं होगा। अब बात करते हैं धारा तीन के उद्देश्यों की। तो आपने देख ली कि विद्यालय विकास कोष का निर्माण करना है, अभिभावकों नागरिकों से अनुदान प्राप्त करना है, विद्यालय विकास हेतु योजनाओं के प्रारूप को तैयार करना है, जितनी गतिविधियां विद्यालय में संचालित हो रही है उन गतिविधियों की मॉनिटरिंग करना है कि वो सही समय से चल रही है कि नहीं चल रही, शिक्षण अधिगम सामग्री या शिक्षण अधिगम उपकरण की उपलब्धता को सुनिश्चित करना। अब अपन बात करेंगे धारा चार की। कौन सी धारा की प्यारे साथियों? धारा चार की बात करेंगे, लेकिन आपको याद रखना है कि जो धारा चार है, कौन सी, जो धारा चार है ना, वह साधारण सभा की बात कर करती है, जनरल असेंबली की बात करती है। तो आपको सबसे पहले लिखना है धारा चार, धारा चार। अब समझना है यहाँ पे एसएमसी जब अपन पढ़ रहे होते हैं तो दो प्रकार की समितियां, या यूं मान के चलो इनके अंदर दो प्रकार की सभा सामने आती है। एक जिसको आप साधारण सभा कहते हैं, जो अभी अपन पढ़ने वाले हैं, और एक साधारण सभा से ही निकलती है सोलह सदस्यों वाली कार्यकारी समिति, जिसको आप एग्जीक्यूटिव काउंसिल बोलते हैं, निष्पादन परिषद बोलते हैं। प्यारे साथियों, इन दोनों को समझना बहुत जरूरी है। यहीं से जो है एग्जामिनर प्रश्न बनाता है, बड़ी गंभीरता के साथ समझना। सबसे पहले अपन धारा चार की बात करेंगे, और मैंने बातों बातों में आपको बताया कि धारा चार साधारण सभा के बारे में बात, इसके बारे में साधारण सभा के बारे में बात करती है। सबसे पहले आपको साधारण सभा के सदस्यों से प्रश्न बनते हैं कि साधारण सभा में कौन कौन जो है वो सदस्य हो सकते हैं। यानी साधारण सभा याद रखना, सबसे पहला प्रश्न तो ये बन जाए कि बताइए साधारण सभा की सदस्य संख्या कितनी होती है, तो आपको याद रखनी है सदस्य संख्या कोई निश्चित नहीं है, संख्या निश्चित नहीं। सदस्य संख्या मैं यूं लिख देता हूं, सदस्य संख्या निश्चित नहीं, सदस्य संख्या निश्चित नहीं।
तो हमने क्या कहा, साधारण सभा के सदस्यों की संख्या निश्चित नहीं होती। क्यों नहीं होती, आइए चर्चा करते हैं। अभी आप खुद इसका जवाब देने में सक्षम होंगे। यानी सबसे पहले तो आपको सदस्यों के नाम लिखने हैं। तो आपको याद रखना है कि विद्यालय के अंदर जितने भी बच्चे पढ़ रहे हैं उन बालकों के माता पिता या संरक्षक SMC की साधारण सभा के सदस्य होते हैं। अब बताओ, पढ़ने वाले बच्चों की संख्या निश्चित है क्या? कोई निश्चित नहीं, इसलिए साधारण सभा की सदस्य संख्या भी निश्चित नहीं होती। तो आप ये रखेंगे कि विद्यालय में अध्ययनरत बालक बालिकाओं के विद्यालय में अध्ययनरत बालक बालिकाओं के माता पिता माता पिता संरक्षक, माता पिता संरक्षक। क्लियर होगी बात सभी को। दूसरा है विद्यालय के अध्यापक। दूसरा कौन है प्यारे साथियों? विद्यालय के अध्यापक। विद्यालय में जितने भी अध्यापक हैं, विद्यालय के अध्यापक, वह भी इसके क्या होंगे, इसके सदस्य हो जाते हैं। विद्यालय के अंदर कितने अध्यापक, आप अध्यापकों की कोई संख्या निश्चित नहीं होती, ठीक है ना। तो विद्यालय के जितने अध्यापक हैं वो स्वतः ही SMC की साधारण सभा के क्या बन जाएंगे, सदस्य बन जाएंगे। ऐसे में एक और याद रखना है कि जिस एरिया, जिस क्षेत्र के अंदर वह विद्यालय स्थापित है, उस क्षेत्र में जिला प्रमुख, नगरपालिका अध्यक्ष, सरपंच, ये अपने आप क्या बन जाएंगे, उसके सदस्य बन जाएंगे। तो ये वाला पॉइंट भी लिख लो। आप लिख सकते हैं कि संबंधित क्षेत्र में, संबंधित क्षेत्र में निवास करने वाले, संबंधित क्षेत्र में निवास करने वाले जिला प्रमुख, प्रधान, सरपंच, नगरपालिका अध्यक्ष, ये भी अपने आप क्या बन जाएंगे, सदस्य बन जाएंगे। न केवल ये अध्यक्ष ही सदस्य बनेंगे, अपितु सदस्य यानी <clears throat> जिला परिषद के सदस्य, ऐसे ही आप कह सकते हैं कि वार्ड पंच और नगर पालिका के पार्षद, ये भी अपने आप क्या बन जाते हैं, सदस्य बन जाते हैं। यानी आप यूं भी लिख लो, जिला परिषद सदस्य, जिला परिषद सदस्य है ना, पार्षद लिख दो, नगर पालिका के पार्षद, ऐसे ही पंचायत समिति के सदस्य लिख दो, पंचायत समिति सदस्य प्रधान को बनाते हैं ना, वह ऐसे ही लिख लो वार्ड पंच, वार्ड पंच। हालांकि इसका उल्लेख अपन पहले आरटी में किया है, पर थोड़ा सा यहां अपन व्यवस्थित तरीके से पढ़ रहे हैं कि ये सब लोग भी इसके क्या होंगे, सदस्य होंगे। अब याद करो मैंने आपको बताया था कि एमएलए भी दो लोगों को क्या करता है, मनोनीत करता है, तो वो दो लोग भी इसके सदस्य होंगे। यानी आप लिख लेंगे विधायक द्वारा, विधायक द्वारा मनोनीत दो सदस्य, जिसमें एक महिला अनिवार्य में लिखा है ना, मनोनीत दो सदस्य, ठीक है। ऐसे ही डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर जो होता है, डीओ होता है, वो भी तीन सदस्यों को नामित करता है, उसका नाम भी लिख लो, डीओ द्वारा, डीओ द्वारा नामित तीन विद्वान, नामित तीन विद्वान, ये भी क्या होते हैं, उस एसएमसी की साधारण सभा के सदस्य होते हैं। तो प्यारे साथियों, बहुत अच्छे तरीके से आपको जो है यहाँ से प्रश्न को समझ जाना है। धारा चार इंपॉर्टेंट है, धारा चार इंपॉर्टेंट है। हमने बात करी सबसे पहले, हमने कहा कि सर साधारण सभा जो है, इस साधारण सभा की सदस्य संख्या, यानी पहले तो ये देखना है साधारण सभा क्या होती है, तो आपको याद रखना है कि एसएमसी की धारा चार के तहत, कौन सी धारा के तहत, एसएमसी की धारा चार के तहत जो है वह किसका प्रावधान किया गया है, साधारण सभा का प्रावधान किया गया है। और साधारण सभा जो है, इस साधारण सभा की सदस्य संख्या प्यारे साथियों कोई निश्चित नहीं होती, सदस्य संख्या इसकी कोई निश्चित नहीं है, ठीक है ना, सदस्य संख्या निश्चित नहीं है। क्यों नहीं है, तो इसके पीछे भी आपको लॉजिक पता चल गया कि सर साधारण सभा जो होती है इसमें सभी बच्चों के जो है अभिभावक जो है वो शामिल होते हैं। अब किस विद्यालय के अंदर कितने बच्चे पढ़ेंगे, उनके कितने अभिभावक हैं, वो कोई संख्या काउंटेबल नहीं होती। ऐसे ही विद्यालय में कितने अध्यापक हैं उनकी संख्या भी निश्चित नहीं की जा सकती है, क्योंकि बच्चा छात्र संख्या के हिसाब से होता है। संबंधित क्षेत्र में निवास करने वाले जिला प्रमुख, प्रधान, सरपंच, नगर पालिका अध्यक्ष, ये भी स्वतः ही सदस्य बन जाते हैं। ठीक ऐसे ही हमने कहा जिला परिषद सदस्य, पार्षद, पंचायत समिति सदस्य, वार्ड जो है ये आ, सभी आ, इसके सदस्य बन जाएंगे। फिर है विधायक द्वारा दो लोगों को मनोनीत किया जाएगा। ऐसे ही डीओ द्वारा जो है वह आप कह सकते हैं कि नामित तीन विद्वान जो है वो भी इसके सदस्य बन जाते हैं। प्यारे साथियों, बहुत बढ़िया तरीके से मेरे ख्याल से आपको ये एक एक धारा जो है वो कंठस्थ होते जा रही है, ठीक है ना, बहुत बढ़िया तरीके से आपको समझ क्लियर होगी चीज। रेड पेन से चलो कोई बात नहीं, अगली स्लाइड पे अपन डार्क पेन को ले, ठीक है, ओके, यहां तक ठीक है प्यारे साथियों। अब देखिए अपन कुछ और धाराओं की बात करते हैं। मैं एक ही क्लास के अंदर कोशिश करूंगा कि आपका पूरा एसएमसी जो है वो निपटा दूं, क्योंकि जो महत्वपूर्ण धाराएं हैं उन पे फोकस करेंगे, बाकी धाराओं को इतना गंभीरता से पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आइए सबसे पहले थोड़ा सा मैं ले लेता हूं, ठीक है, चलिए अब पढ़ेंगे कौन सी धारा, धारा पांच। कौन सी धारा है प्यारे साथियों? धारा पांच।
धारा पांच में आपको याद रखना है कि जो अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और सचिव साधारण सभा के हैं, वही उपाध्यक्ष, अध्यक्ष और सचिव कार्यकारी परिषद के होंगे। तो ये पॉइंट अलग से ही बोल दिया और वह लिख लो, साधारण सभा के, साधारण सभा, मैंने बताया था ना दो समितियां होती है, साधारण सभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, उपाध्यक्ष व सचिव वे ही व्यक्ति होंगे, वे ही व्यक्ति होंगे जो कार्यकारी या निष्पादन एग्जीक्यूटिव काउंसिल, कार्यकारी परिषद के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष व सचिव होंगे। अध्यक्ष, उपाध्यक्ष व सचिव होंगे। अब आप कहेंगे सर ऐसी क्या विशेष बात है? कोई विशेष बात नहीं है। मैंने कहा दो प्रकार की समितियां होगी, दोनों प्रकार की समितियां, चाहे वो साधारण सभा हो चाहे वो आपकी कार्यकारी परिषद हो, दोनों के अध्यक्ष वही, जो साधारण सभा का अध्यक्ष है वही कार्यकारी परिषद का, जो साधारण सभा का उपाध्यक्ष है वही कार्यकारी परिषद का उपाध्यक्ष होगा, जो साधारण सभा का सचिव है वही क्या होगा, उसका भी कार्यकारी परिषद का भी सचिव होगा। ये धारा पांच कहती है। अच्छा, धारा छह ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, पांचवी धारा, धारा छह भी महत्वपूर्ण नहीं है। धारा छह ये कहती है कि जो आपकी SMC है उस SMC के जितने सदस्य हैं वो सारे के सारे सदस्य आपकी साधारण सभा के क्या बन जाएंगे, सदस्य बन जाएंगे। तो ये बात भी आपको लिख लेनी है, कौन सी धारा में, धारा छह में। धारा पांच होगी, धारा छह आप लिख लो, SMC के सदस्य, SMC के सभी सदस्य के सभी साधारण सभा के सदस्य या साधारण सदस्य में लिख लो, साधारण, ठीक है। तो ये कौन सी धारा होगी आपकी, धारा छह। तो ये भी कोई ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, धारा छह भी इतनी कोई ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। बात करते हैं धारा सात की। कौन सी धारा की, धारा सात। धारा सात देखो, सात याद रखना, सात का मतलब है सात दो, सात दो का मतलब किससे, पैसे से सात दो। तो समझना, धारा सात ये कहती है कि किसी भी सदस्य को चंदा या अनुदान देने की अनिवार्यता नहीं है। यानी किसी भी व्यक्ति के ऊपर यह अनिवार्यता नहीं है कि आपको जो है वो चंदा देना ही पड़ेगा, आपको दान देना ही पड़ेगा विद्यालय के विकास के लिए, ठीक है ना। चंदे की कोई अनिवार्यता नहीं है, लेकिन फिर भी अगर कोई देना चाहता है तो वह व्यक्ति की स्वेच्छा पर निर्भर करता है, उसकी स्वयं की इच्छा पर, अपनी इच्छा पर निर्भर करता है। एक बात तो। दूसरी बात, लेकिन फिर भी यदि समिति सदस्य ये चाहते हैं कि एटलीस्ट जो साधारण सभा के सदस्य हैं वो ये चाहते हैं कि यार अपन जो मेंबर्स हैं, जितने लोग मेंबर बने हुए हैं, अपन तो कोई जो है मेंबरशिप शुल्क दें, तो देखो इसको तो सभी समिति के सदस्य दो तिहाई बहुमत से पारित करेंगे कि भाई कितना सदस्यता शुल्क होना चाहिए। ठीक है, अभी मैं इस चीज को लिख देता हूं, बहुत बढ़िया तरीके से आप जो है समझ जाएं। धारा सात क्या कहती है? धारा सात कहती है कि देर इज नो है कि चंदे की अनिवार्यता नहीं है, चंदे की अनिवार्यता, there is no compulsion donation, अनिवार्यता नहीं, चंदे की अनिवार्यता है ना। तो फिर कैसे स्वेच्छा से ही चंदा दे सके, स्वेच्छा से ही, ठीक है ना। अच्छा, बात आ गई सदस्यता शुल्क की, की चर्चा कर लेते हैं। मैंने आपको बता दिया कि सदस्य इस शुल्क का निर्धारण, इस शुल्क का निर्धारण करेंगे करेंगे। यानी देखो चंदे, पहले तो चंदे की बात को समझना, चंदे के लिए कोई कंपनसेशन नहीं है, कोई जरूरी नहीं है, कंपल्सन नहीं है कि आपको चंदा देना ही पड़ेगा। चंदा केवल व्यक्ति की स्वेच्छा पर निर्भर करता है। वहीं पर बात करें जो समिति के सदस्य हैं, वो सदस्य यदि चाहते हैं कि साहब अपना क्या होना चाहिए, कोई सदस्यता शुल्क होना चाहिए, तो ऐसे प्रस्ताव को प्यारे साथियों दो तिहाई बहुमत से क्या करना होगा, पारित करना होगा। ये कौन सी धारा होगी? धारा सात। कौन सी धारा होगी? धारा सात। धारा आठ बात करती है समिति के सदस्यों का कार्यकाल का समाप्त होना, ठीक है ना। धारा आठ लिख लो, धारा आठ, धारा आठ, धारा आठ क्या कहती है कि जो साधारण सभा है, उस साधारण सभा के जो सदस्य हैं उनका कार्यकाल कैसे समाप्त होगा, तो उसकी बात लिख लो। साधारण सभा के, साधारण सभा के सदस्य कार्यकाल की, कार्यकाल की कैसे हो सकती है, तो ये प्रश्न कभी गलत नहीं जाएगा, बहुत ही इजी धारा है। जैसे सदस्य की मृत्यु होगी, है ना, तो पहला पॉइंट लिख लो, सदस्य की मृत्यु, सदस्य की मृत्यु अपने आप ही समाप्त होगी, है ना। रेजिग्नेशन दे दिया, त्याग पत्र दे दिया, बच्चा बच्चा विद्यालय छोड़ के चला गया, बच्चे ने बारहवीं कक्षा पास कर ली, या यूं मान के चलो कि जो एसएमसी की सबसे बड़ी कक्षा होती है कक्षा आठ, उसको पास कर लिया, तो जो है वह एसएमसी से, एसएमसी के साधारण सभा से एक तरीके से उसका कार्यकाल क्या हो गया, समाप्त हो गया। तो ऐसी बातों को भी लिख लो, है ना। इस तरह लिख लो, त्याग पत्र देने पर, त्याग पत्र देने पर भी कार्यकाल क्या हो जाएगा प्यारे साथियों, समाप्त हो जाएगा, है ना। तीसरा लिख लो, आप लिख लो संतानों द्वारा, यानी उस सदस्य की संतान के द्वारा, संतानों द्वारा कक्षा को उत्तीर्ण कर देना, कक्षा को कक्षा को उत्तीर्ण कर देना। भाई एक बात बताओ, बच्चा पास करके चला गया तो आप सदस्य नहीं बने रहेंगे, आपकी सदस्यता वहीं पर समाप्त हो जाएगी। ऐसे ही आपको याद रख लेना है। आप कह सकते हैं कि अगर बच्चों ने विद्यालय छोड़ दिया, संतानों द्वारा विद्यालय छोड़ने पर, संतानों द्वारा विद्यालय छोड़ने पर, संतानों द्वारा विद्यालय छोड़ने पर। देखिए मैं आपको बताऊं, आर टी ई और आर आर टी की एक एक धारा को आपने बड़ी गंभीरता से और बड़ी तटस्थता के साथ पढ़ा है। अब बात कर रहे हैं एसएमसी की, तो प्यारे साथियों इतनी धाराएं देख के बावड़े हो जाओगे, इसलिए दो धाराएं मैं महत्वपूर्ण बता रहा हूं ना, केवल उनके ऊपर इंपॉर्टेंस का निशान लगा लेना, क्योंकि अगर मैं महत्वपूर्ण बता रहा हूं it means वह अपने अनुभव के आधार पर बता रहा हूं, क्योंकि एग्जामिनर ने निश्चित तौर पर प्यारे साथियों वहां से प्रश्न पूछे हैं। इसलिए अपनी तरफ से ज्ञान न लगाते हुए पहले कोशिश ये करना कि जिन जिनको मैंने महत्वपूर्ण बताया है उतनी चीजें तो याद कर लो, बाकी अगर आपको तीस की तीस धाराएं कंठस्थ हो तो फिर तो कहना ही क्या है, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं रह जाती है, ठीक है ना। तो ये होगी हमारी कौन सी धारा, धारा आठ, जो कार्यकाल की समाप्ति की बात करती है। ऐसे ही प्यारे साथियों अपन बात करेंगे धारा नौ की। धारा नौ क्या कहती है? धारा नौ कहती है कि साधारण सभा की रेस्पॉन्सिबिलिटीज, साधारण सभा के क्या क्या उत्तरदायित्व हैं, साधारण सभा के क्या क्या कर्तव्य हैं, ये कर्तव्य प्यारे साथियों सर्वसम्मति से तय किए जाएंगे, इसलिए बिल्कुल भी महत्वपूर्ण धारा नहीं है। आप फिर भी लिख लो, आप लिख लो साधारण सभा के, साधारण सभा के अधिकार यानी राइट्स, अधिकार, कर्तव्य, कर्तव्य सर्वसम्मति से तय किए जाएंगे, सर्वसम्मति से तय किए तय किए जाएंगे। क्लियर होगी। ये धारा कौन सी होगी प्यारे साथियों? धारा आठ, नौ होगी, धारा नौ होगी। धारा आठ समाप्ति की बात करती है, धारा नौ कहती है कि जो भी रेस्पॉन्सिबिलिटीज है, जो साधारण सभा के अधिकार हैं, राइट्स हैं, उन सभी का जो है वो निर्धारण कैसे किया जाएगा, सर्वसम्मति से किया जाएगा। सर्वसम्मति का मतलब होता है सभी आपस में मिलकर, मिलजुल कर जो है वो एक सहमति, एक मत से जो है वह निर्धारण करेंगे। प्यारे साथियों, बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट धारा, धारा दस, जो साधारण सभा की बैठकों की बात करती है, सबसे इंपॉर्टेंट धारा है अब तक की धारा दस। धारा दस, धारा दस को बहुत अच्छे से समझना है आपको। देखिए, बात करते हैं धारा दस की, और हमने कहा इसकी हेडिंग पढ़ लेना कि साधारण सभा की बैठक। धारा दस किसकी बात कर रहा है? साधारण सभा की बैठक की बात कर रही है, साधारण सभा की बैठक, है ना। तो आपको पहले तो याद रखना है कि साधारण सभा की न्यूनतम वर्ष में दो बैठकें होना जरूरी है। एक बैठक से दूसरी बैठक के भीतर छह माह से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए। तो वर्ष में ऐसे लिख लो, वर्ष में न्यूनतम दो बैठक अनिवार्य है। एक बात ब्रैकेट में लिख लेना, छह माह का अधिकतम अंतराल, छह माह का अधिकतम अंतराल, ठीक है। अच्छा, सबसे बढ़िया प्रश्न यहीं से बनते हैं कि कितनी बैठकें होनी चाहिए, कितनी गणपूर्ति होनी चाहिए। गणपूर्ति यानी कोरम, तो याद रखना एक बटा चार सदस्यों की गणपूर्ति आवश्यक है। और इस बैठक की सूचना प्यारे साथियों चार दिन पहले सचिव द्वारा दी जाएगी। साधारण सभा की बैठक जो है इसकी सूचना चार दिन पहले दी जाएगी। अगर इस बैठक के अंदर सूचना के बावजूद एक बटा चार सदस्य गणपूर्ति में शामिल नहीं होते हैं तो बैठक नहीं होगी। बैठक सात दिन के भीतर पुनः आयोजित की जाएगी, लेकिन उस पुनः आयोजित की जाने वाली बैठक में गणपूर्ति आवश्यक नहीं है। तो ये वाली बात भी आप लिख लो। धारा दस के अंदर हमने कहा वर्ष में न्यूनतम दो बैठकें, छह माह का अंतर, और आप कह सकते हैं कि गणपूर्ति एक बटा चार बोल दो या पच्चीस परसेंट बोल दो, है ना, ठीक है। और सूचना की अगर बात करूं मैं, सूचना तो मैंने आपको बता दी चार दिन पूर्व, चार दिन पूर्व क्या होगी, सूचना होगी। अच्छा, गणपूर्ति न होने पर, वो भी बात बता दी अपने, गणपूर्ति न होने पर, गणपूर्ति न होने पर पुनः सात दिन में बैठक, पुनः सात दिन में बैठक जिसमें गणपूर्ति अनिवार्य नहीं, जिसमें गणपूर्ति अनिवार्य नहीं, गणपूर्ति अनिवार्य।
ठीक है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट धारा अगर अब तक की है तो धारा 10 है। धारा 10 मैं 3 स्टार लगा रहा हूं, एक एक प्रावधान इसका पढ़ लेना, कैसे घुमा फिरा के प्रश्न पूछ सकता है, कैसे घुमा फिरा के प्रश्न पूछ सकता है, ठीक है ना, कि जो है कितनी इसमें बैठकें होना जरूरी है, है ना। आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि गणपूर्ति कितनी होगी, दूसरी जो पुनः बैठक है वो कितने दिन में आयोजित होना जरूरी है, कितने दिन पहले सूचना दी जानी चाहिए, और गणपूर्ति अगर पूरी नहीं हुई है तो कितने दिनों के अंदर पुनः बैठक होगी, क्या उसके अंदर गणपूर्ति अनिवार्य है, है क्या। ऐसे करके अगर प्रश्न बनाता है तो आपका प्रश्न गलत नहीं होगा। ये धारा कौन सी होगी प्यारे साथियों? धारा 10 होगी। धारा 11 क्या कहती है कि प्रत्येक SMC की एक कार्यकारी परिषद होगी। ये बात अपन पहले भी करके आ चुके हैं। धारा 11, धारा 11 कह रही है कि साहब SMC की एक SMC की एक कार्यकारी परिषद होगी, एग्जीक्यूटिव काउंसिल, कार्यकारी परिषद जो वास्तविक रूप से क्या करेगी, कार्य करेगी, कार्यकारी परिषद होगी। ठीक है, अब ये कार्यकारी परिषद है ना प्यारे साथियों, ये मैंने आपको बताई है, ये मैंने आपको बताई है जो आरआरटीई मैंने कराया है, राजस्थान का आरटीई जो मैंने कराया है ना, उसके पेज खोल के देखो, उस पेज पे धारा 3 4 5 जो नियम 3 4 5 है उसके अंदर मैंने पूरी कार्यकारी परिषद करवाई है, जिसका उल्लेख धारा 12 में है। समझना SMC, अब समझना यहां पर ये जो कार्यकारी परिषद है ना, इस कार्यकारी परिषद, कार्यकारी परिषद का गठन धारा किसमें है, धारा 12 में। कार्यकारी परिषद की संरचना लिख दो, कार्यकारी परिषद की संरचना किसमें है प्यारे साथियों, ये धारा 12 में है। किसमें है, धारा 12 में है। याद करो जिसमें मैंने आपको बताया था 16 सदस्य होते हैं, 16 सदस्य वाली कार्यकारी समिति, याद करो 16 सदस्य वाली कार्यकारी समिति। और अपने 16 के 16 सदस्य मैंने आपको लिख के बताया कि कौन कौन से 16 सदस्य होंगे। तो यदि चीजें आपस में इंटरलिंक करके पढ़ोगे ना तब आपको याद चलेगी कि जो आप आरआरटी के अंदर जो धारा 3 4 5 जो पढ़कर आए हैं ना, मैं धारा भी आपको चलो लिख देता हूं, यहां पर, यहां पर लिख देता हूं आरआरटी ई की धारा, आरआरटीई की धारा 3 व 4 मान लो, 3 व 4 में मैंने आपको पूरी की पूरी एग्जीक्यूटिव काउंसिल पढ़ाई है प्यारे साथियों, पूरी की पूरी, ठीक है ना। कौन कौन सी धारा, धारा 3 व 4 के अंदर आरआरटीई की धारा 3 व 4 बहुत अच्छे से पढ़ के आना, वहां पे आपको 16 सदस्यों वाली आरआर जो आपकी कार्यकारी परिषद है इसके बारे में आपने बहुत अच्छे से बात करी है कि कितने सदस्य होंगे, कौन कौन से सदस्य होंगे, कौन सा सदस्य किसके द्वारा मनोनीत होगा, ये तमाम बातें हमने उसके अंदर की है। तो प्यारे साथियों धारा 11 और 12 के अंदर आपको इतनी बात ध्यान रखनी है। धारा 13 जो है वो कार्यकारी परिषद के सदस्यों के चुनाव की बात करता है, तो हमारे लिए इतनी महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन फिर भी अपन लिखेंगे धारा 13।
धारा तेरह, धारा तेरह के बारे में आप एक ही पॉइंट लिख लो कि यह क्या बात करता है। यह कार्यकारी परिषद के, यह कार्यकारी परिषद के पदाधिकारियों के, जो भी पदाधिकारी हैं उन पदाधिकारियों के चुनाव के संबंध में बात करता है। किसके संबंध में बात करता है? चुनाव, कि कैसे जो है वो लोग जो हैं वो आपकी कार्यकारी परिषद में चुने जाएंगे। प्यारे साथियों, धारा मैंने कहा ग्यारह भी महत्वपूर्ण है। ग्यारह तो इसलिए महत्वपूर्ण है कि ग्यारह से एक प्रश्न बनता है कि कौन सी धारा ऐसी है जो SMC के भीतर कार्यकारी परिषद की अनिवार्यता को महसूस करती है, तो आपको ध्यान रखना है वो धारा कौन सी है। धारा कौन सी है प्यारे साथियों? धारा ग्यारह है, ठीक है ना, जो कहती है कि प्रत्येक SMC की एक कार्यकारी परिषद होगी। धारा बारह ये कहती है कि इस कार्यकारी परिषद की संरचना कैसी होगी। और मैंने कहा कि ये संरचना वाली जो बात है ना प्यारे साथियों, ये मैं पहले पढ़ा चुका हूं। ये संरचना वाली बात जो है ये अपन ने पहले पढ़ ली है, ठीक है ना। तो इसको अपन पुनः यहाँ पर नहीं देखेंगे, फालतू टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि ये वाली चीज मैंने आपको बताई। हालांकि धारा बारह बहुत महत्वपूर्ण है, धारा दस भी महत्वपूर्ण है और धारा बारह भी आपके लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। तो ये धारा आपको बहुत अच्छे से तुरंत जब आप ये पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं ना, तो तुरंत आपको जो है वो आरआरटी की धारा तीन चार जो है मैंने पढ़ाई है वहां पर चले जाएं और वहां से अगर आप पुनः लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। और अगर आपको ये चीज याद रह जाएगी कि हाँ सर ने वहां पर करवाया था, तो आपको पुनः पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। यहां तक की चीज मेरे ख्याल से क्लियर हो गई होगी आपकी, ठीक है। अब बढ़ते हैं कौन सी धारा की तरफ, धारा चौदह की तरफ बढ़ते हैं। धारा चौदह जो है वह कर्तव्य की बात करता है। धारा चौदह जो है वह किसकी बात करती है? धारा फोर्टीन। धारा फोर्टीन कहती है कि जो कार्यकारी परिषद है, क्या जो आपकी कार्यकारी परिषद बोल दो या कार्यकारी समिति बोल दो, कार्यकारी समिति के जो अध्यक्ष हैं, जो अध्यक्ष जी हैं, अध्यक्ष का बोल दो या जो इसके उपाध्यक्ष हैं या जो सचिव हैं, इनके कार्य क्या हैं? सचिव के कार्य, सचिव के कार्य क्या क्या हैं? तो पहली बात तो एक ध्यान रखना है कि जो अध्यक्ष के कार्य है ना, वह सारे के सारे उपाध्यक्ष के कार्य भी होते हैं, लेकिन कब? जब अध्यक्ष उपस्थित नहीं होता है। जब अध्यक्ष उपस्थित नहीं होता है तो सारे के सारे कार्य किसके हैं प्यारे साथियों? वह के वह सारे कार्य किसके होते हैं? उपाध्यक्ष के भी होते हैं। इसलिए अपन सबसे पहले किसकी बात करेंगे? अध्यक्ष जी की बात करेंगे कि अध्यक्ष जी क्या क्या कार्य करेंगे, अध्यक्ष जी क्या क्या कार्य करेंगे। तो पहला काम तो इनका यही है कि ये बैठकों की अध्यक्षता करेंगे, बैठकों की अध्यक्षता, है ना। देखो समझाने का ऐसा क्या है कि इसमें समझाना पड़े, आप इतनी उम्दा तैयारी करने वाले छात्र हैं, लाइन लिख जाने से समझ जाएंगे भाई अध्यक्ष तो अध्यक्षता ही करेगा, है ना। अध्यक्ष सबसे अच्छा पॉइंट लिख लेना इसका कि अध्यक्ष को निर्णायक मत का अधिकार होता है, निर्णायक आ, मत देना, ऐसे लिख लो, है ना। अच्छा, अध्यक्ष ही होता है जो बैठक को बुलाता है और बैठक को आहूत करता है, है ना, ये भी लिख लो आप, बैठक बुलाना व आहूत करना, बैठक बुलाना व आहूत करना, आहूत करना, है ना। ऐसे ही आपको याद रखना है कि सभी जितने भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं उन पे भी हस्ताक्षर यही करता है, तो आप लिख सकते हैं दस्तावेजों पर हस्ताक्षर, दस्तावेजों पर हस्ताक्षर, ये काम भी किसका है? अध्यक्ष जी का है, ठीक है ना। ऐसे ही आपको याद रखना है आय व्यय पर नियंत्रण, आय व्यय पर नियंत्रण करने का कार्य भी किसका है? इन्हीं का है। नियंत्रण न करे तो नियंत्रण संबंधी निर्देश, ऐसे लिख लो, नियंत्रण संबंधी निर्देश, ठीक है ना, ठीक है। अच्छा, अब देखो ये सारे के सारे काम किसके हैं? अध्यक्ष के। कौन कौन से? बैठक बुलाना, निर्णायक मत देना, बैठक बुलाना, आहूत करना, दस्तावेजों पर हस्ताक्षर करना, आय व्यय पर नियंत्रण रखना। यहां पर बस एक चीज ऐसे लिख लेना कि अध्यक्ष की उपस्थिति में ये काम उपाध्यक्ष, अध्यक्ष की अनुपस्थिति में, अध्यक्ष की अनुपस्थिति में उक्त कार्य, उक्त कार्य उपाध्यक्ष करेंगे। कौन करेंगे? उपाध्यक्ष के होंगे, ठीक है। बस ये वाली बात आपको याद रखनी है। क्लियर है यहां तक? तो ये तो हो गए किसके काम? अध्यक्ष के काम हो गए, अध्यक्ष के काम हो गए। अब अपन जो है वही लिख लेते हैं सचिव के काम। किसके? सचिव। सचिव क्या करेगा प्यारे साथियों? तो याद रखना सबसे जरूरी, बैठक का एजेंडा यही तैयार करेगा। बैठक का एजेंडा तैयार करना, बैठकों का एजेंडा तैयार करना। एजेंडा मतलब क्या बैठक होगी, क्या बातचीत करेंगे उसमें, है ना, ये सारा काम है। अच्छा, मैंने आपको कहा था बैठक की सूचना भी यही जारी करता है, है ना, बैठक की सूचना जारी करना, बैठक की सूचना जारी करना, ठीक है। और क्या हो सकता है? वित्तीय आंकड़े जारी करना, वित्तीय आंकड़े निर्माण करना भी लिख सकते हैं, यानी ये सारा काम तो सचिव का ही होगा। वित्तीय आंकड़े तैयार करना, तैयार करना। जितनी भी बैठकें हुई है उन सभी बैठकों का विवरण व रिकॉर्ड रखना, है ना, ये भी काम सचिव का ही है। बैठकों के, बैठकों का विवरण व रिकॉर्ड रखना, विवरण व रिकॉर्ड रखना, ठीक है। तो ये काम भी किसका है प्यारे साथियों? तो सचिव का है, ठीक है। मेरे ख्याल से बहुत बढ़िया तरीके से आपको चीजें समझ में आ रही है। अध्यक्ष जी क्या काम करेंगे और सचिव साहब क्या क्या काम करेंगे, सारी चीजें आपको बहुत बढ़िया तरीके से क्लियर होगी। एक भी पॉइंट ऐसा नहीं है मेरे ख्याल से जहां पर कंफ्यूजन की स्थिति बने कि कौन कौन से काम अध्यक्ष के होंगे और कौन कौन से काम सचिव के होंगे। ज्यादा दिमाग लगाने वाले काम किसके हैं? सचिव के हैं। एजेंडा तैयार करना, सूचना जारी करना, वित्तीय आंकड़े तैयार करना, रिकॉर्ड बना के रखना, विवरण बना के रखना, ठीक है ना। तो ये वाली चीज होगी। कौन सी धारा? धारा <clears throat> चौदह।
किसकी बात करती है? अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और सचिव के कार्य। कार्यकारी समिति का अध्यक्ष क्या क्या काम करेगा, कार्यकारी समिति का अध्यक्ष, उपाध्यक्ष क्या काम करेगा और उसका सचिव क्या काम करेगा। अब धारा पंद्रह, धारा पंद्रह कहती है कि कार्यकारी की जो समिति है, इन समिति के सदस्यों का कार्यकाल प्यारे साथियों दो वर्ष का होगा। ये बात अच्छे से लिख लेनी है। तो धारा पंद्रह, धारा पंद्रह बहुत अच्छे से लिखना, छोटी छोटी धाराएं अब तो कुछ नहीं है, विशेष बड़ी बड़ी बातें होगी है, ठीक है ना। आप लिख लो, कार्यकारी समिति के, कार्यकारी समिति के सदस्यों का कार्यकाल, सदस्यों का कार्यकाल दो वर्ष हो, कितना होगा? दो वर्ष। ठीक है, क्लियर होगी बात सभी को, क्लियर होगी, ठीक है। तो धारा पंद्रह जो है वह इतनी महत्वपूर्ण नहीं है, धारा पंद्रह सिर्फ समय बता रही है और समय आपको याद रखना है कि जो समिति के सदस्य हैं, इन समिति के सदस्यों का कार्यकाल जो है वो दो वर्ष होगा, यानी प्रति दो वर्ष के पश्चात जो कार्यकारी परिषद है प्यारे साथियों वह विघटित हो जाएगी, ये ध्यान रखना, नए सदस्य उसमें आएंगे, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। ऐसे ही अगर आपसे प्रश्न बन जाए धारा सोलह, धारा सोलह तो बिल्कुल भी महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन फिर भी अपने पीछे पढ़कर भी आए हैं कि जो कार्यकारी समिति होती है, इस कार्यकारी समिति के क्या क्या कार्य हैं, ठीक है ना, तो वो सारे के सारे कौन सी धारा में आते हैं, तो यहाँ सिर्फ इतना सा याद रख लो, कार्यकारी समिति के कार्य, समिति के कार्य व कर्तव्य, कार्य व कर्तव्य, ठीक है ना। ये अपन पीछे पढ़कर आए हैं क्या क्या कार्य करेगी, है ना, विद्यालय विकास जो हो रहा है उसकी मॉनिटरिंग करेगी, ये तमाम बातें जो है वो विद्यालय की कार्य जो SMC है इस SMC की कार्यकारी समिति करेगी, ठीक है। ये कौन सी धारा होगी? धारा सोलह। ऐसे ही आपको याद रखना है धारा सत्रह। धारा सत्रह थोड़ी सी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये कार्यकारी समिति की बैठक की बात करती है जो प्रत्येक माह की अमावस्या को होगी, अपन ने पहले चर्चा करी है, ठीक है ना। इसको लिख लो, कार्यकारी समिति की बैठक, कार्यकारी समिति की बैठक, है ना, प्रत्येक माह की अमावस्या को, प्रत्येक माह की अमावस्या को, प्रत्येक माह की अमावस्या को। बात वही है, चार दिन पूर्व सूचना देनी होगी, चार दिन पूर्व सूचना देनी होगी। बस एक चीज याद रखना है कि यहां पर गणपूर्ति एक बटा चार नहीं है, यहां पे गणपूर्ति जो है वो एक बटा तीन है। मैंने आपको पीछे भी आर आर टी में बताई है, मैंने बताया था साधारण सभा में सदस्य ज्यादा होते हैं तो वहां पर एक बटा चार जरूरी है, जबकि यहां पर कार्यकारी समिति में सदस्यों की संख्या मात्र सिक्सटीन होती है, तो सिक्सटीन के एक बटा तीन सदस्य भी आ जाएंगे तो जो है वह बैठक जो है वो संचालित हो सकेगी, बैठक संचालित हो सकेगी। अच्छा, आ, और क्या हो सकता है? पुनः बैठक आपको याद करना है, पुनः बैठक वही सात दिन वाली बात, पुनः बैठक सात दिन में, ठीक है ना। पुनः बैठक कब होगी? सात दिन में। हालांकि जो अपन ने गणपूर्ति की बात करी है ना एक बटा तीन, गणपूर्ति की बात करिए ना एक बटा तीन, ये गणपूर्ति जो है ना अलग से बताई गई है धारा अट्ठारह में। आप लिखना चाहो तो अलग से भी लिख लो धारा अट्ठारह। देखो छोटी छोटी धाराएं, इसलिए मैं ज्यादा टाइम नहीं ले रहा इन पे। धारा अट्ठारह, ठीक है, कार्यकारी परिषद की गणपूर्ति, कार्यकारी समिति की गणपूर्ति, कार्यकारी समिति की गणपूर्ति। तो गणपूर्ति कितनी होगी प्यारे साथियों? एक बटा तीन। कार्यकारी समिति की जो गणपूर्ति है वो कितनी है? एक बटा तीन है। ऐसे ही धारा उन्नीस अध्यक्ष की नियुक्ति की बात करती है। धारा उन्नीस कार्यकारी परिषद के अध्यक्ष की नियुक्ति, कार्यकारी समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति बिल्कुल भी महत्वपूर्ण नहीं है, है ना। अपन पढ़कर आए हैं, अध्यक्ष वही होंगे जो साधारण सभा के अध्यक्ष होंगे, है ना, जो साधारण सभा के अध्यक्ष होंगे। तो इतना कोई बड़ा प्रश्न यहाँ से नहीं बनेगा, इसलिए याद रखना बस हल्के मूड से, है ना। धारा बीस देख लो, धारा बीस, धारा बीस प्यारे साथियों निर्णय कैसे लिए जाएंगे, कार्यकारी समिति में निर्णय कैसे लिए जाएंगे। तो निर्णय प्यारे साथियों याद रखना बहुत अच्छे से निर्णय प्रक्रिया को लेकर प्रश्न बन जाए अगर, निर्णयन प्रक्रिया, निर्णयन प्रक्रिया तो याद रखना निर्णयन प्रक्रिया दो ही प्रकार से होती है, या तो सर्वसम्मति से या बहुमत से। तो दोनों बातें लिख लो, सर्वसम्मति अथवा बहुमत। देखिए ज्यादा समय वाली चीजें नहीं है, इनके ऊपर फालतू में चर्चा करना इतना जरूरी नहीं समझता मैं, ठीक है ना। इसलिए धाराएं एक बार मेरे लिए बताना जरूरी है क्योंकि तीस धाराएं हैं, लेकिन आपके लिए इन तीस में से भी मैं कहता हूं कि जहां मैंने पांच छह धाराओं पे आपको इंपॉर्टेंस बताई है, वो पांच छह धाराएं बहुत अच्छे से आपको पढ़ के जानी है, वो पांच छह धाराएं आपके लिए महत्वपूर्ण, ठीक है ना। धारा कौन सी होगी? धारा बीस होगी, है ना। ऐसे ही प्यारे साथियों आपको याद रखनी है धारा इक्कीस। धारा इक्कीस ये निर्णय प्रक्रिया की बात करती है, वह वोटिंग प्रक्रिया की बात करती है कि मतदान कैसे होगा, वोटिंग प्रक्रिया, ठीक है, वोटिंग प्रक्रिया यानी हाथ उठाकर मतदान होता है। अच्छा, यहां पर बढ़िया बात क्या बताया था कि निर्णायक मत का अधिकार किसको है? अध्यक्ष को। ये वाली बात भी लिख लेना, निर्णायक मताधिकार अध्यक्ष, निर्णायक मताधिकार किसको? अध्यक्ष को, ठीक है। ये कौन सी धारा है? ये धारा इक्कीस है। कौन सी धारा प्यारे साथियों? धारा इक्कीस है। धारा इक्कीस वोटिंग प्रक्रिया की बात करती है, निर्णायक मत की बात करती है कि जो निर्णायक मत है वह अध्यक्ष का रहेगा, ठीक है। ऐसे ही कितनी धारा होगी हमारी? धारा होगी इक्कीस। ये छोटी छोटी धाराएं हैं, आठ नौ धाराएं और बची है आपकी। धारा बाईस की बात करते हैं, धारा बाईस, धारा 22 कहती है कि जितने भी निर्णय आपने लिए हैं उन सभी निर्णयों का रिकॉर्ड या अभिलेख सचिव द्वारा रखा जाएगा। ये धारा 22 है, थोड़ी सी महत्वपूर्ण है तो आप लिख लेना, सभी निर्णयों आ, सभी निर्णयों सचिव द्वारा सचिव द्वारा संधारित किया जाएगा। संधारित वर्ड यानी रिकॉर्ड, रिकॉर्ड धारित किया जाएगा, ठीक है ना। तो ये धारा 22 आपको याद रखनी है कि जितने भी बैठकें हैं उन बैठकों में जो डिसीजंस हो रहे हैं उन डिसीजंस को जो है आ, मूल रूप से उसके रिकॉर्ड को रखने की जिम्मेदारी किसकी है प्यारे साथियों? तो ये सचिव महोदय की। किसकी है? सचिव महोदय की है, ठीक है। धारा 22 होगी। धारा 23 क्या बात करती है? धारा 23 कहती है कार्यकारी समिति जो है उसके सदस्यों के कार्यकाल की समाप्ति कैसी होगी? तो सेम वही बात है जो आप पीछे पढ़कर आए हैं, ठीक है ना। धारा 23, धारा 23 क्या कहती है कि कार्यकारी परिषद के परिषद के सदस्यों की कार्यकाल समाप्ति, यानी सदस्यों का कार्यकाल कैसे समाप्त होगा। तो पहली बात तो ध्यान रखना कि सदस्यों पर यदि भ्रष्टाचार का आरोप लग जाता है तो उनका कार्यकाल समाप्त मान लिया जाएगा। ये पहला पॉइंट बहुत अच्छा। सदस्यों पर भ्रष्टाचार का आरोप लगने पर, सदस्यों पर भ्रष्टाचार का आरोप लगने पर, ठीक है, तो भी उसका जो कार्यकाल है वह समापन माना जाएगा। अथवा एक और बढ़िया पॉइंट आप लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं कि यदि तीन बैठक तक कोई सदस्य बिना सूचना के अनुपस्थित रहता है तो भी कार्यकाल समाप्त होगा। बिना सूचना के, बिना पूर्व सूचना के तीन बैठकों अनुपस्थित रहने पर, उपस्थित पर, ये वाली बात भी आपको ध्यान रखनी है। बाकी जो सारी की सारी आप धारा आठ में पढ़कर आए हैं ना, साधारण सभा के सदस्यों के कार्यकाल की समाप्ति, धारा आठ आप याद करो एक बार, धारा आठ, ये सारी चीजें, सदस्य की मृत्यु होगी, त्याग पत्र दे दिया, संतान द्वारा उच्च कक्षा को उत्तीर्ण कर लिया गया, संतान द्वारा विद्यालय छोड़ दिया गया, तो ऐसी कंडीशन में भी उसके कार्यकाल की क्या हो जाएगी प्यारे साथियों, समाप्ति हो जाएगी। तो आप लिख लो शेष सभी धारा आठ वाले प्रावधान, शेष सभी धारा आठ वाले प्रावधान। यहाँ पे मैंने दो वैसा आपको अलग से बताए हैं, ठीक है, ये क्लियर होगी। ये कौन सी होगी? धारा तेईस। धारा चौबीस ये कहती है कि मान लो कार्यकारी समिति के कोई सदस्य का पद खाली है तो वह पद अगली बैठक में शेष समय के लिए भरा जाएगा। क्या कह रहा हूं? धारा चौबीस क्या कहती है कि कार्यकारी परिषद के किसी सदस्य का पद रिक्त होने पर उस पद की जो पूर्ति है वो अगली बैठक में, कौन सी बैठक में? अगली बैठक में शेष समय के लिए की जाएगी, क्योंकि हमने कहा कि कार्यकारी परिषद के सदस्यों का कार्यकाल दो वर्ष होता है। ठीक है ना? तो ये वाली बात भी आप लिख लो, धारा धारा चौबीस लिख लो, रिक्त पद, रिक्त पद अगली बैठक में शेष समय के नियुक्त। फिर आपको याद रखना है धारा 25। धारा 25 कहती है कि जो विद्यालय विकास कोष होगा उस विद्यालय विकास कोष के ऊपर अधिकार अध्यक्ष और सचिव का होगा, यानी उसी के सुपरविजन में विद्यालय विकास कोष से पैसा निकलेगा। तो ये कौन सी धारा कहती है प्यारे साथियों? धारा 25। कौन सी धारा? धारा 25 कहती है विद्यालय विकास कोष, विद्यालय विकास अध्यक्ष व सचिव के अधिकार क्षेत्र में होगा। अध्यक्ष व सचिव अधिकार क्षेत्र क्षेत्र। कौन सी धारा कहती है? धारा 25। कि विद्यालय जो विकास कोष है वो विद्यालय विकास कोष जो है वो किसमें काम करेगा? तो प्यारे साथियों आपको याद रखना है कि वह अध्यक्ष और सचिव के अधिकार क्षेत्र में कार्य करेगा। ये धारा 25 कहती है। धारा 26 कहती है कि ये जो सदस्य है ना, इनका कोई अलग से पारिश्रमिक नहीं है, कोई मानदेय नहीं है। ये वाली धारा भी महत्वपूर्ण है, आप लिख लो धारा 26, ये बहुत इंपॉर्टेंट धारा है, लिख लेना, पूछी गई है, है ना। सदस्यों को, सदस्यों वेतन व मानदेय नहीं, मतलब इस नाम का वेतन व मानदेय नहीं मिलेगा कि भाई आप जो है वो कार्यकारी परिषद के क्या है, कार्यकारी परिषद के क्या हैं, अध्यक्ष हैं, सचिव हैं, इस बात का आपको कोई पेमेंट मिल रहा है नहीं, कोई पेमेंट नहीं मिलेगा। ये वाली बात आपको कौन सी धारा में याद रखनी है? धारा 26 में। धारा 27 भी एक लाइन की धारा है। धारा 27 कहती है कि सारे के सारे प्रशासनिक और पत्र व्यवहार सचिव द्वारा किए जाएंगे, है ना, समिति के जितने भी प्रशासनिक कार्य होंगे। धारा 27 क्या कहती है वह लिख लो। धारा 27 कहती है कि सभी प्रशासनिक कार्य, प्रशासनिक कार्य व पत्र व्यवहार किसके द्वारा होंगे? सचिव के द्वारा।
किसके द्वारा होंगे? सचिव के द्वारा। कौन सी धारा है ये? धारा 27। तो धारा 24, 25, 26, 27 आपकी इस स्लाइड में हो जाए, ठीक है ना, ठीक है। तो धारा 27 ने क्या कहा कि सभी प्रशासनिक कार्य और पत्र व्यवहार जो है सचिव ही करेगा भाई। सचिव जो है वो पढ़ा लिखा व्यक्ति है, आपको पता है, ठीक है ना। तो प्रशासनिक कार्य जो है वो सचिव के द्वारा होंगे। ये कौन सी धारा कहती है? धारा 27 कहती है। कौन सी धारा कहती है प्यारे साथियों? धारा 27। बात करते हैं धारा 28 की। किसकी बात करते हैं प्यारे साथियों? धारा 28। धारा 28 कहती है ये जो समिति आप पढ़ रहे हैं, इस समिति के प्रावधानों में यदि परिवर्तन करने का अधिकार है तो वह राज्य सरकार को है। बस छोटी सी एक लाइन की धारा है, आप लिख लो। समिति गठन, समिति गठन के प्रावधानों में परिवर्तन, प्रावधानों में परिवर्तन राज्य सरकार द्वारा, किसके द्वारा? राज्य सरकार द्वारा ही संभव है। क्लियर है? क्लियर है। धारा 29, धारा 29 क्या कहती है कि कार्यकारी परिषद का विघटन प्रति दो वर्ष में हो जाएगा। ये धारा 29 कहती है। धारा 29 क्या कहती है? लिख लो कि कार्यकारी, कार्यकारिणी का विघटन, कार्यकारिणी का विघटन, विघटन प्रति दो वर्ष में, ठीक है। और धारा 30 लेखे जोखों के निरीक्षण की बात करते, बिल्कुल भी महत्वपूर्ण नहीं है। धारा 30 आप लिख लो, जो समिति है इस समिति के लेखे जोखों का विवरण, लेखे जोखों, लेखे जोखों निरीक्षण जो है वो अधिकारी द्वारा किया जा सकता है। तो सिर्फ इतना याद रख लेना कि लेखे जोखों का निरीक्षण। थोड़ी सी क्लास बड़ी हुई है, लेकिन मैं चाहता था कि एक क्लास के अंदर आपकी एटलीस्ट एसएमसी जो है वो पूरी हो जाए। अब आपने बहुत बेहतरीन तरीके से एसएमसी की आवश्यकता को देख लिया कि एसएमसी क्यों जरूरी है, एसएमसी के इतिहास को देख लिया, एसएमसी कैसे अस्तित्व में आती है, और उसके बाद में एसएमसी की सभी 30 धाराओं का अध्ययन आपने कर लिया है। तो प्यारे साथियों, इसी के साथ हमारा जो एसएमसी वाला जो टॉपिक है वो टॉपिक कंप्लीट होता है। और मैं उम्मीद करता हूं कि बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपने इस बिंदु को पढ़ा और समझा है और बहुत ही बढ़िया तरीके से आप इसके नोट्स बनाएंगे, ऐसी मैं उम्मीद करता हूं। और इन्हीं उम्मीदों के साथ आज की इस क्लास को समाप्त करता हूं। फिर मिलते हैं किसी नए बिंदु के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, राम राम साहब।